हाय फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं चूरा मटर। तो चूरा मटर बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिए एक कटोरी से थोड़ी सी कम मटर, दो कटोरी चूरा और कुछ ड्राई फ्रूट, किशमिश और काजू। यहाँ पे मैंने चूरा को वॉश कर लिया है अच्छे से और एक हरी मिर्च काट ली है। अगर आप तीखा ज़्यादा पसंद करते हैं तो आप मिर्च की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। कढ़ाई हमारी गर्म हो चुकी है। अब इसमें डालेंगे दो चम्मच ऑयल। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। अब इसमें हम डालेंगे काजू और इसे भून लेंगे अच्छे से। तो काजू यहाँ पे हमारा भुन चुका है, इसको निकाल लेते हैं हम एक प्लेट में। अब इसमें हम डालेंगे किशमिश और इसे भी अच्छे से भून लेंगे। ड्राई फ्रूट भून के डालने से चूरा मटर का टेस्ट और भी अच्छा हो जाता है। यहाँ पे किशमिश भी हमारी भून गई है, अब इसको भी निकाल लेते हैं। अब हम इसमें डालेंगे एक चुटकी हींग। अब इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच जीरा, कटा हुआ हरी मिर्च। अब इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच हल्दी और इसे अच्छे से भून लेंगे। याद रखिए, हमें गैस की फ्लेम को लो ही रखना है, नहीं तो मसाले हमारे जल जाएँगे। और इसे चलाते हुए भून लेना है। अब इसमें डालेंगे मटर। मटर को अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे हमें पकाना है। इसे हम ढक के लो फ्लेम पे तीन मिनट तक पकने देंगे। लगभग तीन मिनट हो चुके हैं। अब हम ढक्कन को खोल देते हैं और इसे चलाते हैं। देखिए, मटर हमारी अच्छे से पक चुकी है। अब इसमें हम एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर, नमक टेस्ट के अनुसार और आधा चम्मच चीनी ऐड करेंगे। इससे स्वाद और भी अच्छा हो जाता है। अब इसमें डालेंगे चूरा। और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे।
देखिए फ्रेंड्स, इसे चलाते हुए हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसे हमें ऐसे ही दो से तीन मिनट तक फिर पकाना है। देखिए फ्रेंड्स, दो से तीन मिनट हो चुके हैं और कितने अच्छे चूरा मटर बन के तैयार हो गए हैं। अब इसमें हम थोड़े से ड्राई फ्रूट ऐड करेंगे और थोड़े से हम रख देंगे जो हम बाद में डालेंगे और इसे मिक्स करेंगे और गैस की फ्लेम को कर देंगे ऑफ़। अब इसे निकालते हैं प्लेट में। देखिए फ्रेंड्स, ये चूरा मटर हमारा बन गया है। अब इसमें बचे हुए ड्राई फ्रूट्स और ऐड कर देंगे। देखिए फ्रेंड्स, कितना अच्छा चूरा मटर बन के तैयार हो गया है। I hope आप लोगों को मेरी ये रेसिपी अच्छी लगेगी। अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, अपनी फ्रेंड फैमिली के साथ शेयर करें।